नमस्कार, मैं हेमंत शर्मा, आप देख रहे हैं स्वराज एक्सप्रेस की खास पेशकश पारा मोहल्ला चुनावी हल्ला। हम आज आ पहुँचे हैं वार्ड क्रमांक 18 बाल गंगाधर तिलक वार्ड में। यहाँ पर ये जानने की कोशिश करेंगे कि जनता ने, यहाँ की जनता ने जो पार्षद को पाँच साल पहले जिताया था, उन्होंने यहाँ पर कितना कामकाज किया, उस कामकाज से कितना संतुष्ट यहाँ की जनता है। तो चलिए जाते हैं वार्ड में। PARAMOHALLACHUNAVIHALLA कार्यक्रम के तहत हम आज आ पहुँचे हैं वार्ड क्रमांक 18 बाल गंगाधर तिलक वार्ड में। इस वार्ड की अगर परिस्थितियों की बात की जाए तो परिसीमन के चलते वार्ड पूरी तरीके से बढ़ चुका है। पहले जहां पर मैं खड़ा हूं वो हिस्सा वार्ड क्रमांक 10 में आता था, लेकिन जिस तरीके से अब परिसीमन यहाँ पर हुआ तो अब यह वार्ड वार्ड क्रमांक 18 हो गया है। हमारे साथ यहाँ पर आम लोग मौजूद हैं, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि जो पार्षद को उन्होंने पाँच साल पहले जिताया था वो कितना काम यहाँ पर कर पाए हैं और जो मूलभूत सुविधा है पानी, सड़क, बिजली, उसको लेकर कितना काम यहाँ पर हुआ है वो भी जानने की कोशिश करेंगे। और साथ-साथ जो सबसे बड़ी समस्या है रोज़गार और शिक्षा, उसको लेकर क्या काम हुआ है उसको लेकर भी हम पार्षद को जो काम काज उसको लेकर जानने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ कुछ आम लोग हैं, आप बताइए क्या कुछ काम देखते हैं यहाँ पर, कितना काम हो पाया है पाँच सालों में?
पाँच सालों में जो तिलक नगर वार्ड का कार्य है वो बहुत कुछ काम हो चुका है। पाइपलाइन बिछी है, सीवर लाइन बिछी है, लाइट की व्यवस्था भी अच्छे ढंग से चल रही है। और यहाँ इस वार्ड में आ, यहाँ के काम के पहले जो है आ, पहला माने रायपुर कॉन्वेंट के पीछे में जो एक गार्डन बना हुआ है वही गार्डन भर बना हुआ था। पाँच साल के पहले की बात कर रहा हूँ। बाकी इस मोहल्ले में, इस वार्ड में कोई किसी प्रकार का गार्डन नहीं था। असामाजिक तत्व खाली जगह पर शराब पीते थे, बैठते थे, वहाँ पे बच्चियाँ जाने आने में आगे पीछे देखती थी। अब इस वार्ड में पाँच साल के अंदर में ऐसी कोई असुविधा दिखाई दे नहीं रही है जिसमें कि पार्षद कोई हमारे वार्ड का गलत है, ऐसा मैं नहीं मानता, ऐसा मेरा मानना है।
हाँ, कुछ और कुछ काम क्या बाकी है?
अभी काम ऐसे छोटे मोटे तो बहुत होते रहते हैं, वो तो करना ही पड़ेगा। जब कोई डिमांड करेंगे कि भाई हमारे मोहल्ले में ये ये काम बाकी है तो इसको करवा दो, तो पार्षद का काम है, वो कराएगा। और पार्षद वही होना चाहिए जो सा, सार्वजनिक रूप से लोगों की डिमांड के अनुसार वो काम करे। इसमें पार्टी का कोई मतलब नहीं है।
कोई भी व्यक्ति आए वो सार्वजनिक तौर पर जनता के काम करे, वो जनता के काम करने के लिए चुना जाता है पार्षद को।
तो इक्कीस तारीख को चुनाव है, जो पार्षद चुन कर आएगा उसको लेकर क्या है, क्या उम्मीदें उनसे रहेंगी?
नहीं, उनसे तो उम्मीद बहुत कुछ है। यहाँ पे असामाजिक तत्व किसी अनजान जगह में खड़े ना हो, साफ सफाई अच्छी ढंग से हो, स्वच्छ अभियान के तहत क्या, और यहाँ की लाइटिंग व्यवस्था वो अच्छे से रखे, साफ सफाई अच्छे से रखे, लोगों की डिमांड के अनुसार वो काम करे, ये हमारे जनता की एक मांग है। बाकी इतना जरूर है जो पाँच साल में जो काम हुआ है, जिस पार्षद ने किया है, वो एक स्मरणीय काम है, है ना।
आप बताइए किस रूप में आप देखते हैं यहाँ के जो पार्षद हैं उनके कामकाज को?
हाँ, पिछले पाँच साल में बहुत ही अच्छा काम हुआ है। देखिए, इस वार्ड में सबसे बड़ी समस्या पानी की थी, वो सॉल्व हुई है पिछले पाँच साल में। इसके अलावा सफाई की व्यवस्था थी, जो सीवर लाइन है वो ख़राब थी, आए दिन शिकायतें होती थी, उसमें बड़ी पाइपलाइन डाल कर पार्षद ने एक बड़ा अच्छा काम किया है। और ये गार्डन पीछे आप देख रहे हैं, ये गार्डन भी बहुत बहुप्रतीक्षित गार्डन था। इसमें करीब दस साल से इसमें प्लानिंग हो रही थी, बार बार बातचीत चलती थी। हम लोग कई बार जाके पूरे वार्ड के लोग, मोहल्ले के लोग जाके शिकायत करते थे, प्लान हुआ, लेकिन अमल में इस बार में आया है। पिछले पाँच मतलब पिछले तीन चार साल में इस गार्डन को डेवलप करके इस लायक बनाया गया कि अब बच्चे खेलने के लायक हुए हैं। तो ये गार्डन एक अच्छी उपलब्धि है पार्षद के लिए।
कई बार ये सवाल उठता है कि जो पार्षद की निष्क्रियता है, जैसे मैं कल एक वार्ड गया तो वहाँ पर उभर कर सामने आई थी कि सीधा जनता से जुड़ाव नहीं रहता, तो यहाँ के पार्षद को लेकर क्या है ऐसा?
नहीं, यहाँ का पार्षद तो हमारा कहना चाहिए, देखिए हमारा जो ये वार्ड है ये स्मार्ट सिटी में आता है और हमारा पार्षद भी स्मार्ट है। उसने बाकायदा हमारा व्हाट्सएप ग्रुप बना के रखा है, कोई भी समस्या हो उस व्हाट्सएप ग्रुप में डालो और जल्दी से जल्दी तुरंत उसको फॉरवर्ड करते हैं Nagar Nigam में, और लगभग दिन के अंदर ही, कहा भले ही थोड़ा सा टाइम लग सकता है, लेकिन एक दिन के अंदर लगभग समस्या सॉल्व हो जाती है। तो वाली स्थिति यहाँ के पार्षद में नहीं है, पार्षद यहाँ के सक्रिय हैं।
परिस्थिति क्या है वार्ड की, क्योंकि अभी परिसीमन के चलते काफ़ी बटा है वार्ड।
नहीं, यहाँ परिस्थिति देखा जाए तो <clears throat> या ये वार्ड जो है शुरू से जब यहाँ के जो पार्षद महोदय हैं वो पार्षद नहीं भी थे तो भी इस वार्ड पे ध्यान देते थे पूरा, क्योंकि चूँकि उनका अपना एक लगाव है, ऐसा भी मैं बोल सकता हूँ। उनको सोशलिज्म में बहुत अच्छा लगाव है और प्रशासनिक पकड़ भी बहुत अच्छी है। किसी सिर्फ ये नहीं कि नाली और बिजली की व्यवस्था के ऊपर में ही, यहाँ पे मतलब कोई सामाजिक रूप से कोई परेशानी भी है तो उसको भी अपने तौर पे देखकर वो उसके ऊपर में ध्यान देते हैं। मतलब दिली लगाव जो है बहुत अच्छा है।
वार्ड की कुछ महिलाएं हमारे साथ हैं, उनसे बातचीत करते हैं। महिलाओं के लिए खास तरीके से क्या मुद्दे होंगे इस बार?
हाँ, महिलाओं के लिए मुद्दे होना चाहिए। हमारे आंगनबाड़ी में यहाँ पर जगह जगह से जो आसपास के लोग हैं, आंगनबाड़ी में डॉक्टर आते हैं तो उनको सुविधा दी जाती है। और सुविधा तो वैसे भी मेमन तो सब हमारे जो पार्षद हैं उनको सब सुविधा दिया है। और मेन चीज़ उनकी इनकी खासियत बा, खास बात ये है कि जो मॉर्निंग में जो घूमते हैं, रुक के सलाह लेते हैं, जो तकलीफ़ है उनको बताते हैं, आधे एक घंटे में भी आके कर देते हैं। और आंगन हम लोग को गार्डन की व्यवस्था की है, इसमें जिम भी लगा है महिला लोग महिला वार्ड के लिए। और जगह जगह कार्यक्रम होता है, सूचना मिलती है और हम लोग को जानकारी मिलती है महिला लोग को कि ये जानकारी है, आप लोग आइएगा। अभी तो राशन की सुविधा, राशन कार्ड उन्होंने बनवा के दिया। सबसे पहले मुद्दा था कि महिला लोग का राशन कार्ड नहीं बनता था।
ये आप बताइए, बड़ी समस्या क्या थी वार्ड की पहले?
बड़ी तो यही गटर का लाइन था और पानी का समस्या था, वो तो हो गया हमारा पानी वगैरह का, अब अच्छा आता है, पानी का कोई तकलीफ नहीं है।
देखिए, सबसे कोई भी वार्ड की सबसे बड़ी समस्या रहती है पानी, बिजली, सड़क, उसको लेकर कितना काम हुआ है?
हाँ, पानी बिजली का उसी का, हाँ हाँ। काम तो बहुत हुआ है हमारे तरफ, दोनों उनके आने के बाद में गडर का भी बिछा था, क्योंकि बिछा ही नहीं था इसमें ना हम लोग का, बार बार बुलाना पड़ता था गडर वाले को हम लोग को, तो उसके बाद उसके नहीं है समस्या अब हम लोग को।
किसी वार्ड की सबसे महत्वपूर्ण जो कड़ी रहती है वो महिलाएं ही रहती है, तो महिलाओं को लेकर कुछ काम यहाँ पर हुआ है?
हम्म। नहीं, उतना तो नहीं मालूम।
रोजगार की दिशा में, चाहे वो स्वरोजगार बनाने की दिशा हो।
रोजगार के दिशा में तो सब है, इन लोग का ग्रुप बना हुआ है आंगनबाड़ी में उन लोग का, तो उसमें हम लोग तो नहीं है शामिल उसमें।
कुछ और लोग उनसे जानते हैं, आप बताइए किस तरीके से कामकाज यहाँ पर हुआ है और अभी किसको चुनाव होने वाला है, तो कामकाज का आकलन अगर आप करते हैं तो क्या कहेंगे?
कॉलोनी में लगभग बीस साल पहले जो समस्याएँ थी वो सभी समस्याएँ यहाँ की लगभग सुलझ चुकी हैं। और पार्षद जी ने पिछले पाँच साल में जो काम किया है वो हर दृष्टिकोण से अच्छा रहा है। उन्होंने खेल के लिए लगभग एक करोड़ के से खेल के मैदान का भी जो इंडोर कोर्ट का निर्माण करवा रहे हैं। गार्डन में लगभग लगभग चार से पाँच गार्डन में ओपन जिम लगा है। और कॉलोनी में ऐसी लगभग मेरे हिसाब से कोई समस्या नहीं है जो मूलभूत समस्या रही हो। जितनी समस्याएँ थी लगभग लगभग उन्होंने हर तरीके से उसको निदान किया है समस्याओं का।
तो इस वार्ड के पार्षद अभी श्री कुमार मीना ने, हालांकि इस बार यहाँ पर महिला का वर्ग के लिए आरक्षित किया गया है, लेकिन उनके कामकाज को लेकर काफ़ी लोग यहाँ पर प्रशंसा कर रहे हैं। इस तरीके से लोग ये बता रहे हैं कि चार पांच गार्डन उन्होंने बनाया है और वहाँ पर जो ओपन जिम की व्यवस्था है वो वहाँ पर की है। इसके अलावा जो मूलभूत सुविधाएं हैं, पानी, बिजली, सड़क, उसको ले, लेकर काफ़ी काम यहाँ पर हुआ है। इसके अलावा कुछ और लोगों से हैं, जानने की कोशिश करते हैं, कुछ बुजुर्ग हमारे साथ हैं, उनसे जाने, क्योंकि किसी भी वार्ड में एक तरीके से पेंशन की जो समस्या है वो भी निकल कर सामने आती है, तो उनसे बात करते हैं। दादा, वार्ड में काफ़ी समय से आप रह रहे हैं, पेंशन जो एक तरीके से एक मुद्दा रहता है, तो उसको लेकर क्या काम हुआ है? पार्षद से सीधा जुड़ाव आप लोगों का रहता है या नहीं?
हाँ।
सीधा जुड़ाव है पार्षद से और पाँच साल में सबसे अच्छा काम हुआ है यहाँ। एक तो ये गार्डन बना, सेकंड वो टेबल टेनिस का कोर्ट बन रहा है, एक करोड़ का काम है और पानी, बिजली, सफाई व्यवस्था।
जो सेप्टिक टैंक है ये पैंतीस से चालीस साल पुराना हो चुका है और उसका मरम्मत करना ज़रूरी है। कभी भी उसके ऊपर मतलब कुछ भी हादसा हो सकता है तो वो चीज़ बनाना ज़रूरी है।
पार्षद से इस समय बातचीत
आ, इस संबंध में बात हुई है, वो उन्होंने लगाया है इस चीज़ का, निगम से बात की है, बट अभी तक हुआ नहीं है वो चीज़। तो सबसे पहले हमारी आवश्यकता वही रहेगी कि वो चीज़ सीवरेज पाइपलाइन का पूरा डल चुकी है, मगर वो सेप्टिक टैंक का बनाना ज़रूरी है। और वो गार्डन के अंदर है तो गार्डन में
बच्चों की सेफ्टी के लिए बहुत
हाँ, सेफ्टी के लिए बहुत ज़रूरी है वो।
तो ये थे बाल गंगाधर तिलक नगर वार्ड के लोग, जिनका साफ तौर पर कहना है कि जो पार्षद उन्होंने पाँच साल पहले चुना था उन्होंने यहाँ पर बेहतर काम किया है और जिस तरीके से यहाँ पर जो समस्याएं पहले थी, चाहे वो गार्डन बनाने को लेकर हो चाहे सड़क निर्माण को लेकर हो, वो काम पूरा हुआ है और बेहतर तरीके से जो यहाँ के पार्षद है वो उन्होंने काम किया है। हालांकि कुछ ज़रूरतें अभी और बाकी है और लोगों को ये उम्मीद है कि आने वाले जो पार्षद है वो इनका काम ज़रूर करेंगे।
इस वक्त हम पहुंच चुके हैं वामन राव लाखे वार्ड में और हमारे साथ यहाँ पे यहाँ के नागरिक, यहाँ के निवासी हैं, इनसे जानते हैं कि यहाँ पाँच सालों में कितना विकास हुआ है या जो पार्षद के वादे हैं ये घोषणा ही बन के रह गया है। हम जानते हैं, आप आपका नाम जानना चाहेंगे, आप यहाँ कब से रह रहे हैं?
मीना सोनी, मेरा बचपन यही है, बचपन से।
अच्छा, यहाँ पाँच सालों में क्या क्या काम हुआ है?
बहुत कुछ हुआ है, उसको वर्णन नहीं कर सकते हैं। बहुत परिवर्तन हुआ है पाँच साल में।
जैसे क्या कुछ बता सकते हैं?
जैसे पानी टंकी, पानी के लिए कमी था वो दूर हुआ है। गली नाली मोहल्ला, निराश्रित आवास योजना, ये सब चल रहा है अभी। बहुत फायदा हुआ है हम लोग को।
सफाई की स्थिति की बात करें तो यहाँ वार्ड में कैसे सफाई व्यवस्था?
बहुत अच्छा है सफाई का।
पानी जो होता है, पेयजल यहाँ पे आपूर्ति होती है, समय पे आप लोगों को पानी मिल रहा है, स्वच्छ होता है वो?
हाँ जी, पानी मिलते हैं, समय में पानी ना बहुत अच्छे मिलते हैं। हाँ, हम पानी का उपयोग भी अच्छे से कर लेते हैं।
राशन कार्ड वगैरह बना है?
हाँ जी, राशन कार्ड बना है।
किसी तरह की समस्या इस वार्ड में
नहीं है, बिल्कुल नहीं है।
यहाँ पे और युवा साथी हमारे साथ हैं, उनसे जानेंगे इस वार्ड में आप रह रहे हैं, किस तरह की समस्या देखने को मिलता है आप लोगों को, या पार्षद के काम से आप कितना संतुष्ट हैं यहाँ का?
पार्षद के काम से काफ़ी संतुष्ट है, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन अभी आने वाले चुनाव में अभी पार्षद जो है भाजपा से किसको दिया जाता है काफ़ी महत्वपूर्ण रखता है। उसके बाद तो चुनाव जनता तय करेगी क्या करना है उनको।
तो ऐसा कोई काम रह गया हो जो पार्षद ने घोषणा की हो और उसको अभी तक नहीं पूरा किए हों?
पार्षद ने जो घोषणा की उसको तो पूरा किया गया है, लेकिन अभी कांग्रेस की सरकार आने के बाद देखते हैं कि पार्षद अगर कांग्रेस का आता है तो शायद कुछ बदलाव हो।
तो यहाँ पे और भी हैं लोग हैं, इनसे जानते हैं। आप पार्षद के काम से कितने संतुष्ट हैं? आप यहाँ रह रहे हैं, पाँच साल पहले जो वादा किया गया था वो अभी तक पूरा हुआ है कि नहीं?
अभी तक तो नहीं हुआ है पूरा। वादा जो किए हैं, बहुत सारा वादा किए हैं, वादा तो पाँच साल में कर ही नहीं सकते।
क्या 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 था वो घोषणा जो अभी तक?
घोषणा पत्र में दिए थे पार्षद जी कि इसको स्मार्ट वार्ड बनाएंगे। स्मार्ट वार्ड तो कहीं दिख ही नहीं रहा है अपने पास, है ना। पानी टंकी की बात है तो पानी टंकी तो बहुत पहले बन चुका था और उद्घाटन महापौर की देन है वो।
सफाई की व्यवस्था की बात करें तो यहाँ सफाई की क्या स्थिति?
तो सफाई सफाई एक हाथ तो अपने ऊपर रहता है, जनता के ऊपर रहता है वो, है ना। जनता को भी चाहिए कि हम नाली में कचरा ना डालें, पॉलीथीन ना डालें, तो वो जनता का आधा रहता है, जाता आधा पार्षद का रहता
ज़्यादातर रायपुर, राजधानी रायपुर में नालियों की समस्या है, मच्छर का बहुत आतंक है, यहाँ क्या स्थिति है?
है। यहाँ तो और सबसे ज़्यादा है मच्छरों की संख्या।
मतलब नाली की सफाई नहीं हो रही है?
नहीं, नाली नाली की सफाई है उसमें आधा तो जनता की हाथ है, उसमें अपने को भी वहाँ स्वच्छ रखना है, साफ सुथरा रखना है, है ना। तो हमारा भी वहाँ जवाबदारी बनता है साफ सफाई के लिए।
लोग कह रहे हैं कि पानी की समस्या नहीं है यहाँ, लेकिन हम लोग देखने को मिलता है कि इस वार्ड में डेंगू की भी समस्या आई थी और अपना पीलिया की भी। तो क्या कहते हैं कि ये पानी कहाँ से आ रहे हैं, शुद्ध जल मिल रहा है यहाँ?
यहाँ शुद्ध जल मिलता तो फिर डेंगू और पीलिया की समस्या होता ही नहीं। तुलसी नगर में आप जाकर देखो, हमने सर्वे करवाए, मीडिया वाले को बुलवाए, पेपर में दिए, फिर उसका इलाज करवाए, तभी जा कर के ठीक हुआ है। तो गंदा पानी आ रहा है, नल से सप्लाई हो रहा है, जब भी मतलब ये पीलिया की बीमारी हो रहा है, डेंगू का प्रकोप हो रहा है।
तो ये इस वक्त हमारे पास ये इस वार्ड के पार्षद भी मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि अब जनता की प्रतिक्रिया अभी आपने सुना ही कि वो कैसे काम कर रहे हैं और कुछ ने अच्छा कहा, किसी ने कहा कि ख़राब है, तो आप उनसे ही जानते हैं। आप जो वादा किए थे कितने प्रतिशत काम हुआ है? अंदाज़ा नाम प्रतिशत में बात किए, आप सौ प्रतिशत वादा किए, उसमें कितना काम किए हैं?
देखिए, मैं वामन राव लाखे वार्ड में लगातार उन्नीस सौ चौरानवे से पार्षद हूँ और मैं अपने कामों से पूर्ण रूप से संतुष्ट हूँ। मैंने जनता का यहाँ पर भरपूर सेवा किया। जनता ने जो हमारे वार्ड के जो नागरिक हैं उनके साथ सामंजस्य बना के गैर राजनीतिक भाव के साथ में हम सब पूरे लोग हमारे वार्ड के हर व्यक्ति हमारे अपने परिवार के सदस्य के रूप में हमने उनके साथ उनका व्यवहार हमारे साथ हमने किया है। और कभी कोई दलगत राजनीति में या राजनीति के अंतर्गत कोई काम नहीं किया। जो आवश्यकता है यहाँ पर था उसको पूरा किया है। हमने जो वादा किया उसको शत प्रतिशत पूरा किया है। मैं तो कहूँगा कि मैं सौ प्रतिशत उन वादों पे खरा उतरा हूँ। और जिस प्रकार से यहाँ पर चुनाव के पूर्व में पानी की भीषण समस्या हुआ करता था, यहाँ पर सौ ट्रिप टैंकर पानी की सप्लाई आता था, लोग दिन भर पानी के पीछे, टैंकर के पीछे जूझे रहते थे। मैं यहाँ पर जो है रायपुर में जल आवर्धन योजना के अंतर्गत यहाँ पर टंकी का निर्माण हुआ और 22 किलोमीटर पाइपलाइन का विस्तार किया। और ये रायपुर शहर का एक ऐसा पानी टंकी है, इसका ड्राइंग डिजाइन हमने ऐसा बनवाया कि ये हमारा जो यहाँ पर टंकी है सिर्फ हमारे वार्ड में सप्लाई होता है, जिसके कारण यहाँ के जो पानी के प्रेशर है वो बिना पंप के, बिना मोटर के आपके छत के ऊपर तक पानी का प्रेशर नल के माध्यम से जाता है।
तो अभी आपने सुना वामन राव लाखे वार्ड के उन व्यक्तियों को जो, जो यहाँ पे कामों का विस्तृत जानकारी दी और आप आपने पार्षद को भी सुना जिनका कहना है कि वो अपने काम से लगभग संतुष्ट हैं और यहाँ के व्यक्ति भी उनके कामों से सामान्य स्तर पर संतुष्ट ही नजर आ रहे हैं। अब ये है कि चुनाव आगामी में नगरीय निकाय चुनाव है, पार्षद चुनाव होना है, कैसे प्रत्याशी चाहिए लोगों को उनको ये भी तय करना है ताकि उनके जो विकास कार्य रुके हुए हैं, ताकि उनकी जो मांगे हैं वो पूरी हो सके। कैमरामैन जग्गा के साथ सत्या राजपूत।
तो हम आ पहुँचे हैं वार्ड क्रमांक 20 रामकृष्ण परमहंस वार्ड। इस वार्ड की हकीकत जानने की कोशिश करेंगे कि वर्तमान पार्षद ने यहाँ पर कितना काम किया है। यहाँ पर वर्तमान पार्षद भाजपा के हैं और पिछले बार काफ़ी वोटों से यहाँ पर उनको जीत मिली थी, लेकिन इस वार्ड की हकीकत आपको मैं दिखाना चाहूँगा। आप देख सकते हैं ये इस वार्ड की नालियाँ हैं, नालियों की सफाई यहाँ पर नहीं होती और ख़ास तौर पर सफाई को लेकर यहाँ पर काफ़ी गुस्से में हैं यहाँ के जो वार्डवासी। हमारे साथ बड़ी संख्या में यहाँ पर महिलाएं, युवा, बुजुर्ग बड़ी संख्या में हैं। उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि जो वर्तमान पार्षद हैं यहाँ पर, उन्होंने आखिरकार कितना काम किया है। तो यहाँ पर महिलाएं हैं, कुछ उनसे बात करते हैं। आपके पार्षद कौन है?
राधा प्रीतम ठाकुर ना।
हाँ, ये कितना काम यहाँ पर हुआ है?
हम्म।
मैं देख रहा हूँ सफाई के नाम पर यहाँ पर काफ़ी कुछ करना बाकी है, तो क्या बोलेंगे?
यहाँ पे सफाई कुछ नहीं है और ना ही कुछ काम वो किए हैं।
हाँ, क्या बोलकर वो उन्होंने आपके पास आए थे वोट मांगने आपको?
कि हम लोग का काम यहाँ का मोहल्ले का वार्ड का मतलब समस्या हल करेंगे बोले थे, लेकिन आज तक तो कोई भी समस्या हल ही नहीं हुआ है।
हाँ। हम्म। जो मूलभूत सुविधा है, पानी, बिजली, सड़क, उसको लेकर काम हुआ है?
वो तो हम लोग का पहले से ही बना है, जब वो पार्षद नहीं थे तब।
हाँ। हम्म।
उसके बाद में तब उसके आने के बाद में तो कुछ हुआ ही नहीं है।
हम्म।
जो चीज़ हम लोग चाह रहे थे रोड को आगे निकालने के, रोड नहीं निकला, ना ही नाली बना।
हाँ। हम्म।
यही सब समस्या है।
हम्म।
ना आंगनबाड़ी बना हम लोग का, कब से हम लोग को सत्तावना दे रहे कि आंगनबाड़ी बनेगा, भवन बनेगा, लेकिन अभी तक तो कुछ भी नहीं हुआ है।
हम्म। तो पहले जो समस्या थी वो अभी भी बनी हुई है।
अभी भी है, पूरा वही समस्या है हम लोग का।
हाँ।
हम्म।
हम्म। आप बताओ कितना काम हुए हैं?
कुछ काम नहीं होए।
हाँ। नाली बन के सफाई होते बराबर?
नहीं होए।
हाँ।
कब कोई नहीं आए, नाली साफ वाफ नहीं होए।
हाँ। पार्षद आते थी भ्रमण करे बर?
आथे वो देख के चले जाथे।
अच्छा, तो पहली जो समस्या रही से वो अभी भी बने हुए हैं।
हाँ।
आंगन वांगन बाड़ी बने हैं आसपास में, लइका मन जहाँ जा सके?
वहाँ किराया से चलथे, खुद के बनही बोलत हन तो ओहू बनात नहीं है।
हाँ। हाँ, तो सीधा मतलब संपर्क नहीं करे का आपसे पार्षद? आप मन ओकर करा जात हो तो काम नहीं करे का आप मन के?
नहीं, कुछ काम नहीं कर।
हाँ।
हाँ बोलथे और बस भूल जाथे वो।
हाँ। राशन कार्ड बने ही यहाँ ये पान?
हाँ, सबके है राशन।
नहीं बने है मोर।
हाँ, नहीं तो पार्षद करा जाता तो सीधा बात ला सुनते कि टालते बात बात ला?
वो तो है रहे नहीं जाथन, जब भी जाथन तब भी नहीं रहे पार्षद।
हाँ, और काय बोले रही से तही चुनाव जीतीस था?
बन ही बोले रही से राशन कार्ड बन ही बोली, लेकिन नहीं बनाया था अभी तक। और दस रुपया ला भर दे है, दस रुपया ला हम थोड़ी हमन जीवो भाई।
हाँ। का सबसे बड़े समस्या वार्ड में आपके?
आप देख रहे हो तो नालीच का ही है और क्या नहीं, सफाई होते ही नहीं है।
हाँ, सफाई नहीं होता। अच्छा। हाँ, आप बताओ क्या समस्या है?
नाली पूरा भरा हुआ, चार छः महीना हो गया, अभी तक साफ नहीं हुआ है।
तो वार्ड हम्म, पार्षद के पास जाते हो तो कुछ नहीं करता क्या?
बहुत मच्छर है, मच्छर बहुत है। नहीं, वो कुछ नहीं किया, कितने बार बोल चुके हम लोग। और सफाई कर्मी को हम पैसा भी देते हैं, नाली साफ करने वाले आते हैं उसको, तो पार्षद मना किया कि पैसा मत देना करके, तो पैसा देना बंद किया तो वो नाली साफ नहीं किया है, छः महीना हो गया।
हाँ। हाँ। हम्म, हम्म। हाँ। तो ध्यान क्यों नहीं दे रहा है पार्षद?
और पता नहीं भाई क्यों नहीं दे रहा तो।
हाँ।
अरे वो ना कॉलोनी के मन के ध्यान देथे, हमारे एती बार ना ध्यान नहीं दे।
हम्म।
वो एक फोन करथे ना तो कॉलोनी मन के ना दौड़ के आथे वो मन ह, और हमारे एती बार के ध्यान नहीं दे वो एको कनी भाई।
हाँ। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। तो नालियों की सफाई इस वार्ड में नहीं हो रही। सबसे बड़ी समस्या यहाँ से यही निकल कर सामने आ रही कि जो वर्तमान पार्षद हैं वो यहाँ पर सफाई व्यवस्था में ध्यान नहीं दे पा रहे हैं। इस तरीके से यहाँ पर देख सकते हैं नालियों अ, की सफाई यहाँ पर नहीं होती, उसके कारण ग-, गंदगी और बदबू यहाँ पर इतनी ज़्यादा है और इससे जो मच्छर हैं वो उत्पन्न होते हैं। तो बड़ी समस्या यहाँ पर सफाई की है। इसके अलावा जो हालांकि, अ, पानी की जो व्यवस्था है वो पहले से ही यहाँ पर थी, लेकिन सबसे बड़ी समस्या यहाँ पर सफाई की है। इसके अलावा आंगनबाड़ी, अ, भवन अभी, अ, किराए के मकान पर संचालित हो रहा है, एक भी भवन यहाँ पर नहीं बना है। तो इस तरीके की समस्याएं निकल कर सामने आ रही है, खास करके जो यहाँ की महिलाएं हैं, अ, एक तरीके से, अ, प्राथमिकता वो रखती हैं, उनका साफ तौर पर कहना है कि पार्षद ना तो सफाई व्यवस्था में ध्यान देते हैं और ना ही वो लोगों की समस्याओं को जानने यहाँ पर पहुँचते हैं। कुछ और लोग उनसे जानने की कोशिश करेंगे। आप बताइए, पहले क्या समस्या थी?
मैं तो मैं चाहता हूँ समस्या अभी भी यहाँ से एक, एक भवन बना दे, और मच्छर मुक्त होना चाहिए। शाम को छः बजे बच्चे लोग गली में खेलना भी बंद हो जाती है, इतना मच्छर रहता है।
हाँ।
ये भवन आप देख रहे हो ना, इसके लिए छोड़ छोड़ के रखे हैं, अगल बगल प्राइवेट वाले लोग सब कब्जा कर लेते हैं, लेकिन पार्षद ध्यान नहीं देता, बना नहीं पा रहा है वो।
एक भी बड़ा भवन नहीं बनाया है।
एक भी नहीं बना रहा भाई, हर साल हो गया, आज दस साल हो गए बीजेपी का पार्षद देखते हुए, लेकिन हर बार बोलते हैं कि करवा दो जी, करवा दो करके। मैं भी का, का, कार्यकर्ता में जाता हूँ, लेकिन ना कोई ध्यान ही नहीं देता कोई बोल के।
हम्म। तो बोलने जाते हैं तो क्या बोलते हैं वो?
अब बोलने होगा, बोलेगा पास हो गया, सेंशन हो गया, बोलेगा आप देख रहे हो ना आंगनबाड़ी बनेगा करके छोड़े थे अपन लोग, उसको कोई बेच दिया, देखो ना आज क्या होगा।
हाँ।
कोई बाउंड्री मारता है चार फीट, फिर कब्जा कर लेता है उसको।
हाँ। हाँ।
तो करे करे गरीब आदमी और कहीं जाएंगे भाई, पैसा वाले आते हैं चमका भगा देते हैं, कहीं नहीं जाता।
हाँ। तो क्या क्या उम्मीद है आने वाले पार्षद से?
मैं उम्मीद वही करता हूँ कि जो भी पार्षद बनेगा ना, अपना नाली सफाई, अपन भवन है, यही तो चाहते हैं गरीब आदमी, पानी मिलना चाहिए, एक आठ मस्त स्कूल बनना चाहिए।
हाँ। हम्म। हाँ।
स्कूल पढ़ने के लिए दूर दूर जाता है, वहाँ भी शिक्षक की कमी है। एक ठो स्कूल है पाँचवीं तक के यहाँ भवानी नगर में, स्कूल की भी समस्या है।
हम्म।
प्राइवेट स्कूल में जा सात सौ आठ सौ रुपया महीना मांगता है, गरीब आदमी कोई पढ़ा नहीं पाते, सब घूमते रहते बच्चे लोग, समस्या वही।
आप बताओ भाई, कितना संतुष्ट हो पार्षद से?
कई बार कर डरे हन वो देख हमारे घर में के नाली चला छोड़ दे बनाए च नहीं है।
हाँ।
सबो परे वो, वो आधा धूला छोड़ दे दादा वो पार्षद करे जाता हूँ बना देবেन बेटा बना देবেन हाँ हाँ मोर राहत ले टेंशन मत माता राम ऐसे की देथे वो बनाबे नहीं करे ना आबे नहीं करे।
हाँ। किसी भी वार्ड की सबसे बड़ी जो समस्याएं रहती है और एक तरीके से मूलभूत सुविधाएं हैं, पानी, बिजली, सड़क और ख़ास करके साफ सफाई, क्योंकि साफ सफाई को लेकर भयंकर बात होती है।
हम्म।
लेकिन क्या देखते हैं आप इस वार्ड में काफ़ी समय से रह रहे हैं एक वार्डवासी के रूप में, आकलन किया जाए तो क्या देखते हैं पार्षद के काम को?
नहीं, पार्षद का तो काम कुछ नहीं है यहाँ पे। पार्षद को तो हम लोग आज तक देखे ही नहीं है।
हाँ।
पार्षद को देखे ही नहीं कि पार्षद कौन है।
हाँ।
उसका पति बोलता है कि हम पार्षद हैं, तो महिला वार्ड करने से क्या मतलब है?
हाँ।
अब उसका पति जो है ना, जितने सरकारी ज़मीन है सबको बेच के खा रहा है।
हाँ। हाँ।
प्रकाशित कीजिए, सरकारी ज़मीन बेच के खा रहा है।
सबसे बड़ी दिक्कत क्या वार्ड की?
ये भी घेरा हुआ उसी का है।
हाँ।
ये वाला भी आप फोटो के लो उसको।
तो ये अतिक्रमण कर लेते हैं क्या आपने से?
हाँ हाँ, अतिक्रमण करता है उसका पति, खाली अतिक्रमण करता है भाजपा को लेकर के।
हाँ। क्या समस्या है सबसे बड़ी वार्ड की, पूरे वार्ड की देखा जाए तो?
किसी का देख रहे हैं ना, पूरा सब त्रस्त है पार्षद से, सब त्रस्त है, महिला हो पुरुष हो जो भी हो, कॉलोनी चाहे बस्ती, सब कुछ नहीं किया, जीरो जीरो है।
हम्म। नहीं तो पार्षद ने कुछ भी काम नहीं किया। हाँ। तो ये तमाम तरह की समस्याएं निकल कर सामने आ रही है, न सिर्फ सफाई बल्कि जिस तरीके से यहाँ पर आ, लोगों के जो राशन कार्ड हैं, फॉर्म जरूर भरवाए गए हैं, लेकिन उनका राशन कार्ड अभी तक बन के नहीं आया है। इसके अलावा वृद्धा पेंशन को लेकर कुछ नहीं हुआ है। आंगनबाड़ी भवन जरूर है लेकिन वो किराए के मकान में संचालित हो रहा है। एक भी बड़ा बड़ा भवन यहाँ पर नहीं है। हालांकि ये स्वीकृति यहाँ पर दी गई है, लेकिन उसके बावजूद ये छोटा सा यहाँ पर चौरा बनाया गया है, वो भी यहाँ के ग्रामीणों ने पैसा इकट्ठा करके उसको बनाया है। और एक भी बड़ा जो मकान है या इस तरह के भवन देखा जाए, आंगनबाड़ी भवन हो चाहे स्कूल भवन हो, एक भी बड़ा भवन यहाँ पर नहीं बनाया गया है। और इसके साथ ही सबसे बड़ी समस्या अभी निकल कर सामने है वार्ड की सफाई। सफाई व्यवस्था पूरी तरीके से चरमराई हुई है। तो ये हम वार्ड बीस में थे, रामकृष्ण परमहंस वार्ड, जहाँ पर कई सारी समस्या निकल कर सामने आई हैं और लोगों का कहना है कि पार्षद उनके बात को नहीं सुनते। हालांकि वो भ्रमण के लिए ज़रूर आते हैं, लेकिन किसी प्रकार की व्यवस्था, चाहे सफाई को लेकर हो चाहे राशन कार्ड देने का हो, किसी प्रकार का काम उन्होंने यहाँ पर नहीं किया। तो हमारी खास पेशकश पारा मोहल्ला चुनावी हल्ला में आज के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए स्वराज एक्सप्रेस। कैमरामैन रेखराम के साथ हेमंत शर्मा, स्वराज एक्सप्रेस, रायपुर।